Lalchi lomadi की कहानी में यह है कि एक बार की बात है, एक जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहा करती थी। गर्मियों के दिन थे और वह भूख से परेशान होकर जंगल में भटक रही थी। बहुत देर जंगल में भटकने के बाद लोमड़ी को एक khargosh मिला। लेकिन khargosh मिलने के बाद लोमड़ी ने khargosh को खाने की बजाय उसे छोड़ दिया क्योंकि वह इतना छोटा था कि उसे खाने से लोमड़ी का पेट कहाँ भरने वाला था। इसके बाद लोमड़ी आगे बढ़ी, फिर से जंगल में भटकने लगी। कुछ देर जंगल में भटकने के बाद भूखी लोमड़ी को एक हिरण डेयर दिखा। हिरण को देखते ही लोमड़ी के मुंह में पानी आ गया। लोमड़ी हिरण को पकड़ने के लिए उसके पीछे दौड़ने लगी। लोमड़ी ने अपनी पूरी ताकत से हिरण का पीछा किया पर हिरण लोमड़ी की पकड़ में नहीं आया। अब लोमड़ी खाने की तलाश में बहुत ही थक चुकी थी। जब लोमड़ी के हाथ हिरन भी नहीं लगा तो लोमड़ी सोचने लगी कि इससे अच्छा होता वह छोटे से khargosh को ही खा लेती जिसको उसने छोड़ा था। कुछ देर आराम करने के बाद लोमड़ी khargosh को ढूंढने के लिए फिर से जंगल में भटकने लगी। कहानी की सीख। उपरोक्त लोमड़ी की कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए। यदि लालच किए बिना संतोषी जीवन जीते हैं तो आप सुखी रहते हैं। हिंदी में लालच गीदी के प्रसिद्ध मुहावरा भी है कि लालच बुरी बला है।